Hello friends, welcome back to my YouTube channel SR Tech Hub. तो हमने लास्ट वीडियो में देखा कि कंसोल क्लास की मदद से हम कैसे यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो हम आज की इस वीडियो में देखेंगे कि bufferedreader class से हम किस तरह से यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो, तो हमने ये लास्ट क्लास में देखा था कंसोल की मदद से हम कैसे इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो हम आज की इस वीडियो में देखेंगे कि bufferedreader class से हम कैसे इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिकली सारे जगह यूज़ होता है। कोई भी आप एग्ज़ाम्स ले लीजिए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स ले लीजिए, कोई भी प्रोग्रामिंग कुछ भी ले लीजिए जो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर होता है, तो वो बेसिकली bufferedreader class ही वहाँ यूज़ होता है, ठीक है। या फिर bufferedreader या फिर ये स्कैनर क्लास, ये बेसिकली यही दोनों यूज़ होता है, ठीक है। ये इसलिए ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए आज हम समझते हैं कि bufferedreader class से कैसे हम यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा एक्चुअली लेंदी इसका कोड है, लेकिन आपको समझना चाहिए। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि bufferedreader class होता क्या है, ठीक है। तो देखिए, Java bufferedreader class is used to read the text from the character based input stream, ठीक है। स्ट्रीम एक नया एक नया मतलब चैप्टर है, मैं इसके बारे में आगे के वीडियोस में डिस्कस करूंगा, ठीक है। देखिए bufferedreader class की मदद से हम आसानी से रीड कर सकते हैं टेक्स्ट फ्रॉम मतलब कैरेक्टर्स बेस्ड इनपुट स्ट्रीम से, ठीक है। It can be used to read data line by line by read line method. एक रीड लाइन मेथड है, ठीक है, जो कि हमने देखा था आ, पहले के वीडियोस में, जो जो अलग अलग जो तरीके हैं, जैसे स्कैनर क्लास हो गया, कंसोल क्लास, तो वो सब में भी कुछ कुछ अलग अलग मेथड्स है जिसके ज़रिए हम इनपुट से इनपुट्स लेते थे, ठीक है। देखिए ये रीड लाइन मेथड से हम ईजिली इनपुट्स ले सकते हैं, ठीक है। देखिए it makes the performance fast, ठीक है, ये थोड़ा फास्ट परफॉर्मेंस होता है, ठीक है। इसमें जो bufferedreader class होती है उसमें थोड़ा फास्ट परफॉर्मेंस होती है, ठीक है। इट इनहेरिट्स रीडर क्लास, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो असल में जो bufferedreader class होती है वो इनहेरिट करता है रीडर एक क्लास है, ठीक है, रीडर नाम से एक क्लास है, उस क्लास की प्रॉपर्टीज को वो इनहेरिट करता है, ठीक है। तो I hope ये फर्स्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए सेकंड पॉइंट देखते हैं, reads text from a character input stream, ठीक है। कैरेक्टर इनपुट स्ट्रीम से वो कैरेक्टर्स रीड करता है, ठीक है। Buffering character so as to provide for the efficient reading of characters, ठीक है। Efficient reading of characters, arrays, lines, text, जो भी है उसे एफिशिएंटली वो रीड करता है, ठीक है।
चलिए देखते हैं लास्ट पॉइंट ये क्या है। The buffer reader class of Java is used to read the streams of characters from the specified source, that is input character input stream, ठीक है। वो कैरेक्टर इनपुट स्ट्रीम जो होती है वहाँ से वो रीड करता है, ठीक है। The constructor of this class, the constructor of this class accepts an input stream object as a parameter, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो कंस्ट्रक्टर होती है वो input stream object as a parameter वो एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे कि इनपुट स्ट्रीम की कैसे हम लिखते हैं, कहाँ पर वो मतलब पैरामीटर्स हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको अच्छे समझ में आया हो। ये थोड़ा लेंदी टाइप का ये थोड़ा, इसलिए आपको जब मैं प्रोग्राम बनाऊंगा अभी तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए I hope ये यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम एक छोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं और उस प्रोग्राम के ज़रिए समझते हैं कि हम कैसे इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> चलिए देखते हैं। मैं अपना प्रोग्राम फोल्डर में चला जाता हूँ, सी ड्राइव माई प्रोग्राम्स, ठीक है। तो यहाँ मैं एक एम्प्टी फाइल बना लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ एक एम्प्टी फाइल ले लेता हूँ। चलिए अब हम देखते हैं कि कैसे हम बनाते हैं, ठीक है। बेसिकली देखिए इसे बनाने के लिए बेसिकली क्या होता है, सबसे पहले हमें इसके लिए कुछ अलग इंपोर्ट करना पड़ता है, हमें कुछ पैकेजेस हमें इंपोर्ट करना पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए कौन कौन से पैकेजेस हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। इंपोर्ट, सबसे पहला पैकेज है import Java dot I O dot buffered reader, ठीक है, F E R E D buffered reader, ठीक है। bufferedreader एक क्लास है, ठीक है, जो कि java dot I O package के अंदर है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें bufferedreader क्लास को वो मतलब इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। Java dot I O package के अंदर है तो हमें इसके इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और देखिए हमें क्या इंपोर्ट करना पड़ेगा, import Java dot I O dot I O exception, ठीक है, ये भी बहुत ज़रूरी, हमें इसे भी इंपोर्ट करना होता है, ठीक है। तो और देखिए एक नया है जो है import Java dot I O dot बाद इनपुट स्ट्रीम, ठीक है। हमने देखा था एक ये जो स्ट्रीम जो रीडर जो रीडर क्लास है उससे प्रॉपर्टीज इनहेरिट करता है, ठीक है। इसलिए इनपुट स्ट्रीम एक क्लास है उसको भी इनहेरिट करना पड़ता है, ठीक है। Input stream reader, input stream reader, ठीक है। ये बेसिकली आपको ये तीन पैकेजेस आपको, सॉरी ये तीन क्लासेस आपको यहाँ इंपोर्ट करने बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। या तो आप ये तीन पैकेज सॉरी मतलब इंपोर्ट कर लिए, या फिर एक ही यहाँ लिख करके वो आप स्टार लगा सकते हैं, ठीक है, मतलब दोनों सेम ही है, ठीक है। जैसे आप, क्योंकि देखिए ये तीनों जो है वो आईओ पैकेज के अंदर है, ठीक है। तो आप एक ही IO sorry import Java dot IO लिख कर डॉट स्टार लगा दीजिए, वो सारे जो क्लासेस है वो सब मतलब हम एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, उसे हम वो एक्टिव हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, ये दो को कट कर देते हैं, इसे भी हम यहाँ काट देते हैं और यहाँ स्टार लिख देते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, इसे हम यहाँ तक छोड़ देते हैं, ठीक है। चलिए अब हम क्लास बना लेते हैं अपना, क्लास एनिमल के नाम से, क्लास एनिमल। अब हम अपना मेन फंक्शन बना लेते हैं, public static static void main, ठीक है। मेन फंक्शन बना लिया, स्ट्रिंग ARGS, ठीक है। स्ट्रिंग ARGS के बारे में हमने देख लिया, ठीक है, वो कमांड लाइन में वो कैसे मतलब आर्गुमेंट वो हम देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक और चीज़ आपको लिखना है, यहाँ लिखना है थ्रोज आईओ एक्सेप्शन, ठीक है, थ्रोज आईओ एक्सेप्शन, ठीक है। ये हम क्यों लिखते हैं अब ये देखेंगे, ठीक है। ये एक्सेप्शन को ये हैंडल करता है, ठीक है। तो इसलिए हमें ये जब हम bufferedreader यूज़ करते हैं तो हमें ये चीज़ यहाँ लिखना है, अगर हम ये नहीं लिखते हैं तो ये आपको एरर शो करेगा, ठीक है। इसलिए आपको लिखना है थ्रोज आईओ एक्सेप्शन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। <clears throat> तो चलिए अब हम देखते हैं, अब सबसे पहले अब हम क्या करेंगे, एक bufferedreader का एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे, ठीक है। bufferedreader जो क्लास है तो सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, F E R E D buffered reader is equal to, उसके बाद bufferedreader का कोई भी ऑब्जेक्ट का नाम लिख देते हैं, जैसे बी आर लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट का नाम है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। Is equal to new new buffer reader, ठीक है, bufferedreader. अब देखिए क्या करना है, इसके अंदर अब हमें पैरामीटर पास करना है। तो पैरामीटर में हमें क्या चीज़ पास करनी है, वो एक मतलब जो रीडर क्लास है तो उस पर हमें एक पैरामीटर पास करना है, ठीक है। तो इसलिए हम न्यू लगाएंगे क्योंकि हमें एक ऑब्जेक्ट भी उसे बनाना है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना है, ऑब्जेक्ट बना करके यहाँ पास करना है, ठीक है। इसलिए हमें न्यू का न्यू का यहाँ हमें यूज़ करना ज़रूरी है, एज अ पैरामीटर हम इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। इनपुट, ठीक है, तो हम यहाँ ले लेते हैं इनपुट, देखिए आपको यहाँ पर याद रखना है कि जो मैं जैसे जो कैपिटल लिख रहा हूँ वो आपको भी वो कैपिटल ही लिखना है, ठीक है। इनपुट स्ट्रीम रीडर, ठीक है, के बाद के अंदर सिस्टम डॉट इन, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल है लेकिन थोड़ा इसका कोड हार्ड है, ठीक है। देखिए यहाँ तक आप, आप समझ गए, ये असल में एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा है bufferedreader का, ठीक है। इसका नाम है बी आर. ये इसके बाद जो इसके अंदर हमने एक पैरेंथेसिस लिया है और उस पैरेंथेसिस के अंदर हमने एक आर्गुमेंट पास किया है, ठीक है। ये न्यू ऑपरेटर है क्योंकि हमें इस ऑब्जेक्ट बनाना है इसके, ठीक है, इसलिए हमें न्यू देना है, ठीक है, क्योंकि हम रीडर क्लास है वहाँ से उसकी प्रॉपर्टीज़ को इनहेरिट कर रहे हैं, ठीक है। देखिए ये इनपुट स्ट्रीम रीडर हमें लेना है, ठीक है, और उसके बाद system dot in, system dot in का मतलब आप समझिए कि कीबोर्ड से इनपुट लेने के लिए सिस्टम डॉट इन यूज़ करते हैं, ठीक है। और सिस्टम डॉट आउट हो गया कुछ भी जो हम लिखते हैं, जो system dot out dot print L N, वो बेसिकली कुछ भी कंसोल में प्रिंट करवाने के लिए काम आता है, ठीक है। सिस्टम डॉट आउट का मतलब होता है कुछ भी प्रिंट करवाना, मतलब कुछ भी आउटपुट देना, ठीक है, मतलब आ, कोई भी जो कंसोल है उसमें हमें आउटपुट शो करवाना। और सिस्टम डॉट इन का मतलब होता है मतलब यूज़र से इनपुट लेना, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए अब हम क्या करेंगे, हमने ऑब्जेक्ट बना लिया है, तो चलिए अब हम कुछ प्रिंट करवाते हैं, जैसे सिस्टम डॉट आउट, ठीक है। देखिए सिस्टम डॉट इन हमने लिखा है, इससे यूज़र से इनपुट लेने के लिए काम आता है, और सिस्टम डॉट आउट है वो असल में कुछ आउटपुट प्रिंट करवाने के लिए काम आता है, ठीक है, टू the console, console में कुछ भी प्रिंट करवाने के लिए काम आता है। System dot out dot print L N हम लिख सकते हैं यहाँ पर your name, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हैं आप यहाँ your name के बाद एक क्वेश्चन मार्क दे देते हैं, ठीक है। तो इसे हम बंद कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए यूज़र से अब इनपुट कैसे लेंगे, ठीक है। तो हम आ, कुछ ले लेते हैं, जैसे स्ट्रिंग लेते हैं, string A B C equal to के बाद देखिए आपको क्या करना है, उसके बाद B R dot read line जो हमने देखा, ठीक है। तो बेसिकली इसका भी अलग अलग मेथड्स था जो हमने यहाँ देखा था कि <clears throat> देखिए ये अलग अलग इसके मेथड्स हैं, ठीक है। जो इंट रीड होता है, ये रीड एक अलग मेथड हो गया, ठीक है, ये एक अलग मेथड है, इस अलग अलग पैरामीटर्स है, ठीक है। देखिए ये स्ट्रिंग रीड लाइन, तो हम बेसिकली इसका यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए किस लिए यूज़ होता है, it is used for reading a line of text, ठीक है, कुछ भी टेक्स्ट को रीड करने के लिए ये काम आता है, ठीक है। और भी अलग अलग इसके फंक्शंस है, that is inbuilt functions होते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम देखते हैं कि रीड लाइन कैसे हम इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ तक हमने ले लिया है, अब हम क्या करेंगे, हमने इनपुट रीड कर लिया, ठीक है। अब हम इसे आउटपुट कुछ शो करवाते हैं, system dot out dot print L N. बहुत ही सिंपल है, लेकिन सिर्फ आपको कोड को थोड़ा समझना है बस। यहाँ लिख देते हैं माई नेम, माई नेम के बाद यहाँ प्लस ए बी सी, ठीक है। ये जो वेरिएबल है, इस वेरिएबल में जो भी इसके ज़रिए हम इनपुट्स ले रहे हैं, ठीक है, यूज़र से इनपुट ले रहे हैं, और ये जो भी इनपुट आएगा वो A B C string type है, वो इसके अंदर स्टोर हो जाएगा, ठीक है, जो भी यूज़र इनपुट देगा। और ये सेम चीज़ को हमें यहाँ पर प्रिंट कर देना है, ठीक है, बहुत सिंपल है। I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब हम इसे सेव कर लेते हैं और देखते हैं। सबसे पहले इसे सेव करते हैं एनिमल डॉट java, ठीक है। अब चलिए हम अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेते हैं। <clears throat> मैं अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेता हूँ। तो <clears throat> अब हम चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं अपने लोकेशन में चला जाता हूँ, my program, ठीक है। ये हम अपने लोकेशन में आ चुके हैं। अब हम इसे सबसे पहले कंपाइल करेंगे, ठीक है। तो N sorry Java C animal animal dot Java. तो चलिए देखते हैं कि कुछ एरर्स है या नहीं हमारे प्रोग्राम में। तो आप देख सकते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कुछ भी एरर्स नहीं है, मतलब सब कुछ ठीक है। तो अब हम चलिए इसे रन करते हैं, java स्पेस एनिमल, ठीक है। देखिए your name, ये नाम पूछ रहा है, ठीक है, कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। मैं क्या लिख, कुछ भी लिख, कुछ भी, एनिमल का नाम लिख देता हूँ, जैसे टाइगर, ठीक है। तो देखिए my name is tiger, ठीक है। तो कितनी आसानी से आपने देखा कि हम यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ कुछ मॉडिफाई करते हैं, जैसे हम अगर इंट में ले, ठीक है, आप कोई और अलग डेटा टाइप में भी ले सकते हैं, int A B C equal to, देखिए इस यहाँ ये चीज़ है, यहाँ सिर्फ मतलब कि स्ट्रिंग टाइप ही वो आ, मतलब ही लेता है, ठीक है। B R dot read line, read line का मतलब होता है कि वो स्ट्रिंग टाइप का टेक्स्ट को लेता है, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए इंट टाइप के लिए, तो हमें इसे आ, इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए कन्वर्ट के लिए हमें इंटीजर, जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में देखा जो स्कैनर क्लास में हम यूज़ करते थे, जो कंसोल क्लास में हमने यूज़ किया, तो इसमें भी वो सेम प्रोसेस है, ठीक है। Integer dot parse I N T, ठीक है, और इसको हमें ब्रैकेट के अंदर ऐसे करके लिखना है, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा इसमें कुछ ये नहीं है, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
ठीक है, int A B C equal to integer, sorry यहाँ कुछ मैंने गलत लिखा है, integer dot parse I N T, उसके बाद B R dot read line, ठीक है, ये बहुत सिंपल है। और फिर यहाँ जो हमें रिजल्ट मिलेगा वो ए बी सी में स्टोर हो जाएगा और ए बी सी को हमें यहाँ पर प्रिंट करा देना है। चलिए इसे सेव करते हैं, ठीक है, और हमें फिर से यहाँ आकर हम कंपाइल कर लेते हैं प्रोग्राम को अपना। देखिए कुछ भी एरर्स नहीं है, तो अब हम चलिए इसे रन करते हैं। ये your name, हम यहाँ कुछ भी मतलब अगर देखिए अगर हम यहाँ कुछ नाम लिखते हैं जैसे टाइगर, तो ये एरर शो करेगा, ठीक है। ये देखिए ऐसा एक्सेप्शन वो एरर शो कर रहा है, ठीक है, फॉर इनपुट स्ट्रिंग टाइगर, ठीक है, ये एरर शो कर रहा है, ठीक है, अननोन सोर्स, ठीक है। इसलिए आपको याद रखना है कि आपको यहाँ पर आ, कुछ नंबर्स ही देने हैं, ठीक है, कि अगर हम, क्योंकि यहाँ हमने यहाँ इंट लिया हुआ है, ठीक है, तो इस अगर हम देखिए देखते हैं फिफ्टी फोर फिफ्टी फाइव ये ले लिया, ठीक है, फिफ्टी फाइव, तो इसलिए आपको यहाँ पर याद रखना है। अगर आपको डबल चाहिए या फ्लोट चाहिए तो आप यहाँ पर फ्लोट लिख सकते हैं, float dot parse float, double dot parse double, ठीक है, तो इस टाइप से आप ले सकते हैं, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है, और आपको ये चारों जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं। और ये चारों में से बेसिकली ये स्कैनर क्लास और bufferedreader क्लास ही बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन आपको अगर आप एक प्रोग्रामर है तो आपको ये चारों इनपुट्स के बारे में अच्छे से समझ होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है। अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिए, और आप हमारे चैनल में नए हैं तो please subscribe to my channel and press the bell icon also, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। तो thank you and have a nice day.